दोस्तों, जैसे जैसे दुनिया मॉडर्न होती जा रही है, सर्वेइंग में आजकल जो है इंस्ट्रूमेंट का उपयोग बहुत ही बढ़ता जा रहा है। ठीक है, मैनुअली कैलकुलेशन में गलतियाँ होती थी ज़्यादा, इस कारण आजकल इंस्ट्रूमेंट का यूज़ बढ़ ज़्यादा बढ़ चुका है। तो अगर आप एक अच्छे सिविल इंजीनियर बनना चाहते हैं तो आपको इंस्ट्रूमेंट जो सर्वेइंग के हैं उनके बारे में पता होना चाहिए और वो किस लिए यूज़ किए जाते हैं वो भी आपको पता होना चाहिए। तो आज के वीडियो में हम इसी पे बात करने वाले हैं कि कितने तरीके के जो मॉडर्न इक्विपमेंट्स या इंस्ट्रूमेंट आजकल यूज़ किए जा रहे हैं और उनका पर्पस क्या है। ये वीडियो आपको आपकी प्रोफेशनल लाइफ में ही यूज़फुल होगा और साथ ही साथ यदि आप कॉम्पिटिटर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये AE और JE सभी स्टेट के सभी एग्ज़ामों में इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उसमें भी आपको ये बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं कि लीनियर मेजरमेंट के लिए कौन-कौन से हमारे इंस्ट्रूमेंट यूज़ होते हैं। तो सबसे पहले होता है, आप लोग जानते होंगे टेप। ठीक है, टेप की यदि मैं बात करूं तो जनरली टेप होता है हमारा inware tape, steel tape, metallic tape, linen tape and cloth tape. और यहाँ पर अगर मैं इसकी सुपीरियरिटी की बात करूँ तो हमारा सबसे ज़्यादा जो सुपीरियर होता है हमारा इनवेयर टेप, और उसके बाद इसी सीक्वेंस में देन होता है हमारा स्टील टेप सुपीरियर, उसके बाद फिर metallic tape, linen tape, then cloth tape. तो जो सबसे ज़्यादा हमारा सर्वे में यूज़ करते हैं हम लोग एक्यूरेट मेजरमेंट के लिए वो होता है हमारा इनवेयर टेप। ठीक है, और क्लॉथ टेप को हम बहुत ही कम यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ये हो गई बात हमारे टेप के लिए। देन आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं चैन की। चैन भी जो है लीनियर मेजरमेंट के लिए हम यूज़ करते हैं। और यदि मैं चैन की बात करूँ टाइप्स की, तो हमारा मैट्रिक चैन होता है, इंजीनियर्स चैन जिसको हम सर्वे चैन भी बोलते हैं, Gunter chain and revenue chain. ये चार पांच टाइप के हमारे जो चैन होते हैं। और मैं बताऊं आपको कि जो मैट्रिक चैन हमारा दो टाइप का होता है, एक हमारा हंड्रेड लिंक का आता है और एक डेढ़ सौ लिंक का आता है, जो कि ट्वेंटी और थर्टी मीटर में हमको अवेलेबल रहता है। ठीक है, तो हमारा ये ट्वेंटी और थर्टी मीटर में हमको मिलता है। ठीक है, इंजीनियर चैन हमारा क्या होता है, सौ फीट का रहता है और सौ लिंक होते हैं। ठीक है, इसमें सौ फीट सौ लिंक के रहते हैं। गंटर चैन की यदि मैं बात करूं तो ये क्या होता है हमारा छियासठ फीट का होता है और रेवेन्यू चैन हमारा तैंतीस फीट का होता है। ठीक है, तो इस प्रकार का होता है, इसमें सोलह लिंक आते हैं। तो एक जनरली आपको मैं सिर्फ इंस्ट्रूमेंट के आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, बाकी तो मैंने आपको एक्स्ट्रा बता दिया है। ठीक है, नेक्स्ट चलिए आगे बढ़ते हैं। लाइन रेंजर। लाइन रेंजर हम लोग किस लिए यूज़ करते हैं, पहले आपको मैं दिखा देता हूँ उसका इमेज। लाइन रेंजर कुछ इस प्रकार का होता है और इसका यूज़ हम लोग यदि हमको किसी एक सीधी लाइन में हमको पॉइंट लोकेट करना है अगर, तब वहाँ पर हम क्या यूज़ करते हैं, लाइन रेंजर का। ठीक है, use for locating point on a line.
ठीक है, तो आप इसके जो है इंस्ट्रूमेंट की फ़ोटो आप एक बार अपने दिमाग में इसकी इमेज बना कर चलेंगे तो आपको ज़्यादा समझने में आसानी होगा। देन बात करते हैं पेडोमीटर। पेडोमीटर भी हमारा एक लीनियर मेजरमेंट का यूज़ है और आप लोगों ने देखा होगा आजकल जैसे कि हमारा स्मार्ट वॉच हो गया, इसके अलावा मोबाइल में एप्लीकेशन भी आ गए हैं आजकल, तो सभी जगह पर ये जो है इंस्ट्रूमेंट को हम उसके अंदर में हम सेट किए रहते हैं, जो कि क्या करता है हमारा ये एक लीनियर डिस्टेंस को मेजरमेंट करने में हमारा उपयोगी होता है। ठीक है, तो देख सकते हैं आप आजकल आप लोग तो उसको नॉर्मली जानते होंगे। और बात करूँ यदि मैं नेक्स्ट हमारा इंस्ट्रूमेंट जो है पेसोमीटर, तो ये सिमिलर टू पेडोमीटर होता है। ठीक है, इसमें हम क्या कर सकते हैं, इसके इसके यूज़ से हम डिस्टेंस मेजर कर सकते हैं और साथ ही साथ इसके साथ हम कुछ इसके इसकी किसी स्पीड से यदि कोई चीज़ जा रही है तो उसकी हम इसकी वेलोसिटी को भी हम मेजर कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारा ये पेसोमीटर पेडोमीटर दोनों सिमिलर चीज़ है। आगे बढ़ते हैं। और दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको इस पर ऐसी वीडियो मिलते रहेंगे और वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। देन चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं एंगुलर मेजरमेंट करना है हमको, तो उसमें हमारे लिए कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट हैं जो कि हेल्पफुल रहते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले यदि मैं बात करूं तो क्लिनोमीटर। ठीक है, आप देख सकते हैं क्लिनोमीटर की इमेज मैंने आपको दिखा के रखी है। तो क्लिनोमीटर हमारा किस लिए यूज होता है, वर्टिकल एंगल मेजरमेंट करने के लिए। ठीक है, एंगल तो मेजर होता है, लेकिन कौन सा एंगल मेजर होता है इसमें से, वर्टिकल एंगल। और बता दूं आपको मैं, क्लिनोमीटर बहुत टाइप का होता है, तीन चार प्रकार का होता है, उसके बारे में भी अभी हम थोड़ा बात करेंगे नेक्स्ट भी। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे कि क्लिनोमीटर हमारा एंगल मेजरमेंट में काम आता है। नेक्स्ट देखते हैं फुट रूल क्लिनोमीटर। ठीक है, तो ये कैसा होता है, इसकी इमेज देख लीजिए आप, ये इस तरीके का दिखता है। आप दोस्तों सारे जितने भी आपको मैं बताऊंगा अभी इंस्ट्रूमेंट, सारे में आप इसका जो है इमेज को ध्यान में रखिएगा, तो उससे आपको समझने में चीज़ें आसानी होगी। तो फुट रूल क्लिनोमीटर हमारा किस लिए यूज़ करते हैं, इसको हम लोग स्लोप मेजरमेंट के लिए इसको यूज़ करते हैं। देन बात करते हैं फेनल क्लिनोमीटर की। तो फेनल क्लिनोमीटर कुछ ऐसा होता है जिसके सेंटर पे यहाँ पे कंपास लगी हुई होती है और जिससे कि हम लोग इसमें एंगल मेजरमेंट करते हैं। ठीक है, तो used for slope measurement. Then आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं डी लिसेल्स क्लिनोमीटर की। तो देखिए ये कुछ इस तरीके का होता है और इस पे यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एंगल जो है हैं ग्रेजुएशन किए गए हैं, used for vertical angle measurement. ठीक है, यदि एग्जाम में आता है कि इसलिए करते हैं, अगर वहाँ पर ऑप्शन दिया है कि एंगल मेजरमेंट में तो आप उसको टिक करेंगे। उसके अलावा अगर वहाँ पर स्पेसिफाई किया हुआ है कि हॉरिजॉन्टल एंगल या वर्टिकल एंगल, तो वर्टिकल एंगल मेजरमेंट के लिए काम आता है।
और स्लोप ऑफ ग्राउंड के लिए भी इसको मेजर करने के लिए काम आता है। देन सेटिंग आउट ग्रेडियंट, इसमें भी हमारा ये बहुत ही काम आता है, ठीक है। तो क्लिनोमीटर एक प्रकार का बहुत ही इंपॉर्टेंट INSTRUMENT है हमारे लिए, क्योंकि सर्वे में यूज, यूज़ होता है। अब बात करते हैं टेंजेंट क्लिनोमीटर की। तो टेंजेंट क्लिनोमीटर आपको नाम से समझ में आ जाएगा कि किस लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसकी आप इमेज देख सकते हैं और बता दूं आपको ये यूज्ड फॉर मेजर, ठीक है, और ग्राउंड स्लोप, ठीक है। तो यूज फॉर मेजर इस स्लोप के लिए आप स्लोप के लिए इसको हम यूज़ करते हैं मेजर करने के लिए, ग्राउंड स्लोप भी इससे मेजर होता है। और adopted in plane table to determine elevation, ठीक है। तो जब हम प्लेन टेबल सर्वेइंग करते हैं तो वहाँ पर हमको एलिवेशन नापने के लिए है वहाँ पर इसको स्पेशली यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इस बात को भी ध्यान रखेंगे आप कि प्लेन टेबल में इसका स्पेसिफाई इसका यूज़ होता है मेन, ठीक है। अब हम नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं INSTRUMENT की। क्या है हमारा टेक्योमीटर। तो टेक्योमीटर आप लोगों ने जनरली देखा होगा, पढ़ा भी होगा इसके बारे में अच्छे से। तो ये हमारा किस लिए काम आता है, horizontal and vertical angle measure करने के लिए अलॉन्ग विद डिस्टेंस, ठीक है। तो मतलब इसका यूज़ हम लोग कैसे करते हैं, जैसे कि हम लोग मान लीजिए यहाँ पर हमने टेक्योमीटर सेट किया हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर हमारा कोई ऑब्जेक्ट है, स्टाफ है, तो इसमें से क्या होता है, हम लोग यहाँ पर से ये जो हमारा डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस मेजर कर सकते हैं, और उसके अलावा हम लोग यहाँ पर एंगल भी मेजरमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इस प्रकार का INSTRUMENT है, बहुत ही इंपॉर्टेंट INSTRUMENT है, बहुत ज़्यादा ही सर्वे में यूज़ होता है। देन बात करते हैं थियोडोलाइट। थियोडोलाइट आप सभी ने देखा ही होगा, मोस्ट, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है सर्वे वर्क के लिए, और एग्ज़ाम में क्वेश्चन भी जरूर आता है इससे, ठीक है। तो बता दूँ आपको मैं कि सर्वे में थियोडोलाइट का यूज़ किस लिए करते हैं, तो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एंगल मेजर करने के साथ साथ इसमें हम क्या कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को भी हम मेजर कर सकते हैं। ये सिमिलर टू टेक्योमीटर होता है, ठीक है। और इसके अलावा बता दूं आपको मैं एक चीज़ इसमें और, यदि हमको पैरेलल पॉइंट लोकेट करने हैं तब भी हम इसका थियोडोलाइट का यूज़ करते हैं। उसके अलावा जैसे कि हमको कोई ऑब्जेक्ट, जैसे हमारा कोई बिल्डिंग है तो हमको उसकी हाइट मेजर करनी है तो हम वो भी इसके थ्रू मेजर कर सकते हैं, ठीक है। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखेंगे आप। देन बात करते हैं क्रॉस स्टाफ की, ठीक है। तो क्रॉस स्टाफ हमारा क्या होता है, used for right angle measurement, ठीक है। ध्यान देंगे कि हम लोग क्रॉस स्टाफ का यूज़ किस लिए करते हैं, तो राइट एंगल मेजरमेंट में हम लोग इसका यूज़ करते हैं। देन क्लोज्ड क्रॉस स्टाफ क्या होता है, ठीक है। तो इस किसके इसको हम लोग किस लिए यूज़ करते हैं, एंगल बिटवीन टू डायरेक्शन। यदि हमको किसी दो एंगल के बीच में, हमको दो डायरेक्शन के बीच में एंगल मेजर करना है, फॉर एग्जांपल समझ लीजिए जैसे कि हमारी कोई यह लाइन है, एक लाइन ऐसी है, तो ये दो डायरेक्शन में लाइन गई हुई है, तो इनके बीच में कितना एंगल है, ठीक है, तो ये हमको मेजर करना है। तो यहाँ भी ये कहाँ किससे करेंगे हम लोग, क्लोज्ड क्रॉस स्टाफ से, ठीक है।
फिर आता है हमारा ओपन क्रॉस स्टाफ। तो ओपन क्रॉस स्टाफ कुछ इस तरह का साइटिंग वेन होता है, ठीक है इसमें। तो इसके लिए हम लोग इसका यूज़ कब करते हैं, राइट एंगल मेजरमेंट में, ठीक है। यदि हमको राइट एंगल सेटिंग करना है तब इसका हम यूज़ करेंगे, किसका, ओपन क्रॉस स्टाफ का। ध्यान देंगे कि बहुत सारे इसमें जो INSTRUMENT है वो राइट एंगल के लिए होते हैं, उसके अलावा कई तो हमारा राइट एंगल के लिए नहीं होते हैं, तो ध्यान दे के रखेंगे आप। और ये क्या होता है, एक प्रकार का नेविगेशन INSTRUMENT होता है और अल्टीट्यूड मेजर करने के लिए भी हमारा ये काम आता है ओपन क्रॉस स्टाफ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फ्रेंच क्रॉस स्टाफ क्या होता है हमारा, ठीक है। तो फ्रेंच क्रॉस स्टाफ देख लीजिए कुछ इस तरीके का दिखता है हमारा। और इसका यदि मैं बात करूँ यूज़ के लिए तो setting out 45 degree, right angle 90 degree and 135 degree, मतलब ये हर 40 45 डिग्री के हम जो भी इसका आता है उसमें हम मेजर कर सकते हैं। मतलब 45 डिग्री, फिर देन 45 डिग्री का, उसके बाद देन 45 डिग्री का जो मल्टीपल होता है उसमें हम इसका एंगल मेजरमेंट कर सकते हैं। तो ये बहुत एग्जाम में पूछा जाता है कि फ्रेंच क्रॉस स्टाफ का कितने डिग्री में एंगल मेजरमेंट के लिए किया जाता है, तो 45 डिग्री का जो भी मल्टीपल रहता है उसमें इसका यूज़ किया जाता है। ओके, आगे बढ़ते हैं, एडजस्टेबल क्रॉस स्टाफ, ठीक है। तो नाम से ही स्पष्ट है कि एडजस्टेबल क्रॉस स्टाफ क्या होता है, जिसमें हम लोग किसी भी एंगल पे हम लोग सेट सेटिंग कर सकते हैं मेजरमेंट करने के लिए, ठीक है, सेटिंग आउट करने के लिए तो होता है, ठीक है। देख सकते हैं इस तरीके का इसमें एक कंपास होता है, ठीक है, इसमें नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट रहता है और एक उसमें सुई होती है जिससे हम इसमें मेजर करते हैं। ओके, देन अगला हम बात करते हैं बॉक्स सेक्सटेंट, ठीक है। तो बॉक्स सेक्सटेंट नाम से ही समझ में आ जाएगा कि एक बॉक्स के जैसा होता है हमारा INSTRUMENT, ठीक है। देख सकते हैं जैसे हमारा टिफिन होता है गोल वाला, उस टाइप का होता है, जिसपे कि ये मतलब हमारा कंपास होता है और एक इसमें ग्रेजुएशन पूरे किए रहते हैं। तो इसका यूज़ कब करते हैं हम लोग, measurement horizontal and vertical angle from boat. जब हम किसी बोट पे हैं वहाँ से सर्वे कर रहे हैं, ठीक है, मतलब यदि हम किसी पानी वाली जगह से सर्वे कर रहे हैं तो वहाँ पर ज़्यादा हेल्पफुल होता है हमारा बॉक्स सेक्सटेंट, जो कि एंगल मेजरमेंट के लिए काम आता है हमारा, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं जो कि हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट है हमारा ऑप्टिकल स्क्वायर या फिर प्रिज्म स्क्वायर इसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये इस तरीके का एक होता है हमारा INSTRUMENT. और इसकी बात करूँ इसका मोस्टली यूज़ किस लिए करते हैं, तो 90 डिग्री एंगल जब हम मेजर करते हैं तब इसका हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों हमने अभी बात कर ली लीनियर मेजरमेंट की बात कर ली हमने, और उसके अलावा हमने बात कर ली एंगल मेजरमेंट के लिए बात कर ली, ठीक है। तो दोस्तों अभी जो हमारे और भी बहुत सारे हमारे INSTRUMENT जो बचे हुए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, तो उनको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे पार्ट टू में। अभी वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा है, ठीक है, तो मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा पार्ट टू का, तो वहाँ से ज़रूर आप इसको देखिएगा पूरा एक बार, तब आपको अच्छे से सर्वे का INSTRUMENT समझ में आ जाएगा दोस्तों, ठीक है।
तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और ज़रूर हमारे वीडियो को लाइक करिएगा क्योंकि इससे हमको अच्छा मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने के लिए। Thank you.